हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल sunita green plants में। दोस्तों, आज मैं आपसे विंटर्स के बहुत ही प्यारे से फ्लावर्स की बात करूंगी। बहुत खूबसूरत प्लांट्स होते हैं ये। देखिए देखिए इसका ये रेड कलर जो है बहुत ही प्यारा है रेड कलर। अभी तो इस साल मैंने ये दो ही कलर लाया है इसके, एक रेड लाया है और एक पिच है मेरे पास में। लास्ट ईयर मेरे पास में इसका वाइट कलर और पिंक कलर भी था, लेकिन वो किसी कारण से या फिर यूँ कहूँ कि मेरी ही कुछ मिस्टेक्स से वो मर गया। ज़्यादा अच्छे से मैं लास्ट ईयर उसकी केयर नहीं कर पाई थी, लेकिन इस साल मैं जो प्लांट लेकर आई हूँ, ये दोनों कलर जो लाया है मैंने, तो मैं उसकी अच्छे से केयर कर रही हूँ। देखिए इसमें ये अभी कली भी आ गई है और यहाँ भी आप अंदर देख सकते हैं कुछ ऐसी कलियाँ इसकी निकली हुई है। दोस्तों इसके जो फ्लावर हैं खिलने के बाद में, देखिए ये एक और कलियाँ हैं, और इसके जो फ्लावर हैं खिलने के बाद में ये कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक के ऐसे ही बने रहते हैं, जो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। और ये देखिए अंदर से इसकी नई नई ब्रांचेस निकल रही हैं। ये देखिए जो इसमें फूल आया है, अभी भी इसमें कुछ कलियां खिलने की बाकी है। जब ये खिलेंगी तो एकदम बहुत ही बड़ा इस तरह से इसका बंच बनेगा। दोस्तों इसके लिए मिट्टी की बात करूँ तो आपको एक हिस्सा मिट्टी, डेढ़ हिस्सा खाद और एक हिस्सा सैंड मिलाकर के इसके लिए मिट्टी तैयार कर लेना और फिर आपको इसमें ये प्लांट लगाना है। और इसमें आप जब मिट्टी तैयार कर रहे हो तो थोड़ा सा बोन मिल या फिर फंजीसाइड पाउडर भी आप इसमें मिला सकते हैं। दोस्तों यदि जेरेनियम की पत्तियों में आपको थोड़ा कुछ ऐसा रेडनेस दिखाई दे तो इसका ये मतलब है कि इसमें फास्फोरस की कमी हो गई है। उस टाइम आपको थोड़ा फास्फोरस डालना है इसमें, या थोड़ा सा डीएपी डाल दीजिए आप। ये देखिए ये एक और है पिच कलर जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी। तो ये दो प्लांट मैं ख़रीद कर लाई थी, पिच और रेड कलर। तो दोस्तों आप इसमें जब डीएपी डालेंगे तो डी डीएपी के आपको पाँच से दस दाने या फिर आधा चम्मच आपको डालना है डीएपी। तो जो पत्ते आपके रेड हो गए हैं वो फिर से ग्रीन दिखाई देने लगेंगे। देखिए इसमें भी कलियां बनना शुरू हो गई है और इसके पत्ते या फिर आप इसके फ्लावर में देखेंगे तो इतनी ज़्यादा फ्रेगरेंस रहती है। मुझे तो बहुत पसंद है ये फ्रेगरेंस इसकी। चलिए दोस्तों अब इसके लिए मैं पानी की बात कर लेती हूँ कि आपको पानी कैसे देना है। तो इस प्लांट के लिए आपको ज़्यादा, इस प्लांट को ज़्यादा पानी नहीं देना है, आपको हल्का सा मॉइस्ट रहना चाहिए इसकी मिट्टी, क्योंकि ओवर वाटरिंग से भी या फिर अंडर वाटरिंग से भी जो इसकी पत्तियां हैं वो पीली पड़ने लग जाएंगी। तो आप वाटरिंग का इसमें थोड़ा सा ध्यान रखें। और स्पेशली जब फूल खिलने लग जाते हैं और आप पानी कम देते हैं इन फूलों में तो ये फूल मुरझाकर गिरने भी लगते हैं। और फूलों को खिलने के बाद भी इसमें मॉइस्चर होना चाहिए ताकि वो जैसे कि वैसे या ताज़े बने रहें।
ये देखिए, ये जो एक रेड कलर का आपको दिख रहा है, ये मैं ख़रीद कर नहीं लाई थी। इसका मैंने लास्ट ईयर सीड रखा था तो सीड से ही मैंने इस प्लांट को ग्रो किया है। और अभी देख सकते हैं आप कितना फ्रेश है, कितना हेल्दी दिख रहा है ये प्लांट और इसमें फ्लावरिंग अच्छी हो रही है। तो चलिए अब हम इसके लिए सनलाइट की बात कर लेते हैं। तो इस प्लांट के लिए चार से पाँच घंटे की सनलाइट ज़रूरी होती है। फुल सनलाइट में आपको इस प्लांट को बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो इसके जो पत्ते हैं वो पीले होकर के गिरना शुरू हो जाएँगे और पौधा आपका अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। तो मैं इस प्लांट को ऐसी जगह पे रखती हूँ। देखिए इसमें थोड़े से ये पिटूनिया के बीज गिर गए थे तो पिटूनिया के प्लांट निकल गए और ये एक आध कुछ है। मैंने क्लांचू की भी कटिंग लगाया था तो वो भी निकल गया और ये धनिया की एक पत्ती आ गई है इसमें। दोस्तों, आप अपने प्लांट को हर पंद्रह दिन में कोई ना कोई फर्टिलाइज़र देते ही रहें, चाहे गोबर की खाद दें या फिर सरसों की खली दें, आप हर पंद्रह दिन में इसे देते रहें। मतलब कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको इसे देना है। इस प्लांट को फास्फोरस और पोटास मिलता रहे ताकि ज़्यादा से अच्छे से अच्छा ये ग्रो कर पाए ये प्लांट। तो इन सब बातों का आप ध्यान रखें। प्लांट को आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ से इसको तोड़कर आपको दिखाती हूँ। आप इस तरह से यहाँ से तोड़िए, एकदम किनारे से आपको तोड़ना है। और आप फिर इसे तोड़ करके किसी भी गमले में लगा दें तो ये अच्छे से ग्रो करने लगेगा और इसका खुद का एक फिर प्लांट बन जाएगा। देखिए, जब यहाँ से आप तोड़ें तो इसकी पूरी पत्तियाँ आपको निकाल देना है, हटा देना है पत्तियों को। सिर्फ दो ही पत्तियाँ ऊपर रहेंगी इसकी और फिर आपको लगाना है। देखिए, मैं इस तरह से तोड़ के आपको बता दे रही हूँ, ऊपर में बस दो ही पत्तियाँ रहनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अब ये जो नीचे वाला हिस्सा है उसको मैं किसी गमले में लगा देती हूँ। चलिए मैं यहाँ लगा दे रही हूँ इसे। और लगाने के बाद में आपको इसे अच्छे से प्रेस करना है, ज़्यादा अंदर तक आपको नहीं लगाना है। देखिए इस तरह से लगा के आप प्रेस कर दीजिए। और इसे लगाने के बाद में मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसमें पहले से ही ज़्यादा पानी है, नमी बनी हुई है, तो मैं इसमें पानी नहीं दूँगी अब। ये देखिए, ये छोटी-छोटी कटिंग मैंने लगाया है, ये सब कटिंग से ग्रो होंगे ये प्लांट। मैं जब इसकी पूरी फ्लावरिंग हो जाएगी तो इसके सीड भी रखूँगी मैं। जब टाइम आएगा इसके सीड का तो मैं आपके साथ में वो भी शेयर करूँगी। और हाँ दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपका पौधा फूल देता रहे तो आपको डेड फ्लावर को कट कर देना है, मतलब आपको पिंचिंग करते रहना है। और यदि आप इसे थोड़ा गर्मी या गर्म वाली जो जगह है, जहाँ गर्मी गर्म एरिया है, वहाँ से अगर बचा कर रख सकें तो आपका ये प्लांट बच जाएगा। और इसे आप थोड़ा सा ठंडे एरिया में रखें। और यदि आपने सीड को कलेक्ट कर लिया है तो आप नेक्स्ट सीज़न में इसके सीड भी लगा सकते हैं, सीड से भी ग्रो कर सकते हैं इस प्लांट को। चलिए दोस्तों, मैंने आपके साथ में जरेनियम से रिलेटेड सारी जानकारियाँ शेयर कर ली है। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।